हेलो एवरीवन, welcome है आप सभी का आपके अपने ही चैनल Taru Vatika में। आज सोसाइटी में एक वेंडर आया था, माली जिसको बोलते हैं, ये थोड़े बहुत प्लांट लेके चलते हैं। तो मैंने अरेका पाम लेना था काफ़ी टाइम से, तो एक पे एक प्लांट के लिए नर्सरी जाना सही नहीं रहता, महंगा ही पड़ता है वो। तो मैंने इससे अरेका पाम लिया, बहुत बड़ा था ये, इसने मेरे को ढाई सौ रुपये का लगाया है। और ये मैं एंट्री पे लगाऊंगी। वाइट वाला पोट आपने देखा होगा, बड़ा वाला। और ये एक इंग्लिश आईवी है और ये गार्लिक वाइन है, सर्दियों का प्लांट है ये गार्लिक वाइन, पर्पल कलर के फूल आते हैं। और एंट्री पे हैज काफ़ी लोग बनाते हैं इसकी। और तुलसा जी ली है तीस रुपये में, और एक ये लाल पत्ते वाला लिया है, ये पता नहीं क्या है। और एक कोस्टस है जो वेरीगेटेड सा लग रहा है, बिल्कुल सामने अरेका पाम के नीचे रखा हुआ है। तो ये थोड़ी सी shopping की थी मैंने। और ये एलोकेशिया का प्लांट है, मैंने पिछली वीडियो में कहा था आपसे कि मैं इसका इसको निकालूंगी, जब इसको ठीक करूंगी तो आपसे वीडियो शेयर करूंगी, चेक करूंगी कि इसके पत्ते पीले होकर गिर रहे थे, इसमें ये प्रॉब्लम थी। मैंने नीम ऑयल का स्प्रे किया काफ़ी, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा। इसके पत्ते अब एक एक रह गया है, कोई न्यू ग्रोथ भी नहीं आ रही थी और जो थे वो पत्ते पीले होकर गिर रहे थे। तो अगर ऐसा कुछ हो, आपको समझ ना आए ऊपर से क्या दिक्कत है, तो आपको वो प्लांट निकाल कर ही देखना चाहिए क्या है। तो केयरफुली मैं इस प्लांट को निकाल के देखती हूँ, क्योंकि इसमें क्या है, रूट्स भी होती है और छोटे छोटे काबुली चने जितने इसके छोटे छोटे बल्ब भी होते हैं, बिल्कुल छोटे छोटे। तो उनको मतलब वो टच नहीं होने चाहिए, नहीं तो मतलब निकल जाते हैं वो, बड़े सॉफ्ट मतलब छोटे छोटे होते हैं। तो देखिए ये फंगस या इंसेक्ट का तो मुझे जो रूट्स में कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, प्लांट मेरा ठीक लग रहा है। ये देखिए रूट्स भी ठीक लग रही हैं और कोई इंसेक्ट वगैरह नहीं है, फंगस भी नहीं लगी हुई है, ना ओवर वाटरिंग का कोई साइन दिख रहा है। क्योंकि ओवर वाटरिंग से क्या होता है, जो स्टेम मैंने पकड़ी हुई है ना, ये पिलपिली हो जाती है, तो इससे हमें थोड़ा हिंट मिल जाता है कि ओवर वाटरिंग हुई है। तो इसमें अब ये बिल्कुल ठीक है, इसकी सारी मिट्टी निकाल कर मैं प्लांट की तो मैं दूसरे पोट में लगाऊंगी। ये देखिए जिस पोट में से मैंने निकाला है उसमें ये मेरे को इंसेक्ट देखने को मिले जैसे जैसे मैंने मिट्टी खोदी उसमें। तो ये हैं millipedes या सेंटीपीड्स भी जिसको कहते हैं, और ये मिट्टी के कीड़े हैं। मिट्टी के कीड़े जो हैं ये प्लांट को बढ़ने नहीं देते हैं। प्लांट आपका ठीक है, रूट्स ठीक है, सब कुछ ठीक है, फंगस भी नहीं है, लेकिन इसकी वजह से ये मेरा प्लांट ग्रो नहीं करना था कर रहा था। यही रीजन था मेरे प्लांट के मरने का। तो अगर आपको नहीं समझ आए तो आप है ना निकाल कर देख लीजिए मिट्टी को, और नीचे तक खोदोगे तो आपको और पाँच सात निकलते हुए दिखाई देंगे। जहाँ जहाँ ज़्यादा नमी होगी वहाँ वहाँ पर ये बहुत ज़्यादा पनपते हैं। तो आज मैं इसी का ही बताऊंगी कि इनसे कैसे छुटकारा पाया जाए। अगर किसी गमले में आपको दिखाई देते हैं, अगर आपको दिख रहे हैं तो आप फटाफट उसका ट्रीटमेंट कीजिए। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो लकड़ी की राख जो होती है वो भी आप इसमें छिड़क सकते हैं, मिक्स कर सकते हैं मिट्टी में। उससे क्या होगा, नमी कम होगी, ड्राई होगी मिट्टी, और मिट्टी ड्राई होगी तो उनको पनपने का, एग देने का चांस नहीं मिलेगा और वो मर जाएंगे। और अगर आप उनको छूना नहीं चाहते हैं तो देखते ही जैसे गमले से बाहर आए या वैसे उसको मार दीजिए। घर के अंदर कोई इंडोर प्लांट में है तो वो कहीं से तो घुसे होंगे इंडोर प्लांट में, तो जैसे आपको दिखे आप शूज़ से उसको मार दीजिए, हिट छिड़क दीजिए। अगर गमले के बाहर आपको घूमते हुए दिख रहे हैं तो उन उस पर हिट स्प्रे कर दीजिए, वैक्यूम से उनको इकट्ठा कर लीजिए और इकट्ठा करके उसको फिर कहीं दूर छोड़ आइए। तो इंडोर प्लांट्स में भी ये लग सकते हैं, क्योंकि जहाँ पर ह्यूमिडिटी और नमी ज़्यादा होगी वहाँ पर इसको फेवरेबल कंडीशन मिलती है millipedes को पनपने की। और अगर आप ये ह्यूमिडिटी और नमी कम कर देंगे तो ये अपने आप ख़त्म हो जाएंगे। तो देखिए, जैसे अब मेरे को इस गमले में दिखाई दे रहे हैं ये, तो मैं क्या करूँगी, इस मिट्टी को अभी यूज नहीं करूँगी किसी भी प्लांट के लिए जब तक कि इसमें से ये ख़त्म नहीं हो जाते। तो ये देखिए, ये मैं बता रही थी ना, छोटे छोटे चने के बराबर ये एक निकल गया था बल्ब, तो इसको मैं एज it is रख दूँगी थोड़ा सा ऊपर की साइड, ताकि अगर ग्रोथ होती है इसमें तो हो जाए। अब देखते हैं कि इसमें मेरा ये प्लांट चल निकलेगा या क्या होगा, वो भी मैं आपसे शेयर करूँगी। और हाँ, ये तो आ, कुछ मैंने ऐसे ही आपको बताए थे तरीके आ, जो हम खुद कर सकते हैं अपने, मतलब बिना हाथ लगाए या कैसे भी। अगर आपके घर में ग्रास उगी हुई है तो वहाँ से भी ग्रास को हटा दीजिए, और क्योंकि गले सड़े पत्ते होते हैं वहाँ पर इनको छिपने की जगह मिल जाती है, वहाँ पर ये गमले में से निकल कर चले जाएंगे। और ये देखिए, कोई भी जब आप इंसेक्ट वगैरह का ऐसा कोई काम करते हैं तो दस्ताने पहन के करिए। सबसे पहले आप खाद बीज वाली दुकान पर जाइए, वहाँ पर अगर आप केमिकल यूज करते हैं तो वहाँ से कोई एक ये लेकर आइए इंसेक्टिसाइड, कई टाइप के आते हैं, आप वहाँ से बात करेंगे तो आपको वो दे देंगे, और जो चेतावनी लिखी होती है उसके अकॉर्डिंग आप उसको यूज करिए, मिट्टी में छिड़किए, डालिए, तो ये ख़त्म हो जाएंगे। फिर दूसरा आता है, ह्यूमिडिटी बढ़ाने वाले प्रोडक्ट भी आते हैं और कम करने वाले भी आते हैं। ये आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर, ये डी ह्यूमिडिफ ह्यूमिडिफायर है। इसको यूज करेंगे तो आप ह्यूमिडिटी कम होगी, और जब फिफ्टी परसेंट से कम उसका लेवल हो जाता है ह्यूमिडिटी का, तो आप इसको बंद कर दीजिए और प्रोडक्ट को और इसमें से आप अपने आप ही वो मर जाएंगे जब सूखी हो जाएगी सोयल। और ये है, अगर आप रूरल एरिया में रहते हैं तो आप मुर्गी या मुर्गा पाल सकते हैं, क्योंकि वो millipedes इनका बेस्ट फूड होता है, वो अपने आप ही खा खा कर गमलों में से इनको ख़त्म कर देंगे इंसेक्ट्स को। तो ये तो थे कुछ दूसरे तरीके जो हम अपना सकते हैं इन इससे छुटकारा पाने के लिए। और अगर आपके रेन वाटर पाइप अगर आपके घर के आसपास गिरती है तो उसको थोड़ा दूर कर दीजिए। और इसके अलावा जो भी ह्यूमिडिटी ज़्यादा है कहीं भी किसी भी तरह से घर के आसपास फर्श आपके टूटे हुए हैं उनको सील कर दीजिए, तो उनको छुपने की जगह कम मिलेगी। जैसे ही उनको छुपने की जगह कम मिलेगी, नमी कम होगी, ह्यूमिडिटी कम होगी, फिफ्टी परसेंट से कम होगी, तो अपने आप ये इंसेक्ट मर जाएंगे। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक सब्सक्राइब करके जाइएगा। फिर मिलते हैं नए अपडेट में। Bye bye, take care.